हेलो बच्चों, आज हम फिफ्टींथ GuruNEETi आपके लिए लेकर आए हैं JEE मेन का, और इसमें जो टॉपिक हम करने वाले हैं वो है Thermodynamics और Heat Transfer. ठीक है, तो इनके क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे। तो शुरुआत करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है, during process P V to the power one by two equal to constant, the molar thermal capacity of an ideal monatomic gas will be. ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि ये एक पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस होना चाहिए, P V to the power alpha equal to constant. तो पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस से अगर इसको हम कंपेयर करेंगे P V to the power alpha equal to constant से, तो अल्फा की वैल्यू जो है वो वन बाई टू आ जाएगी।
One by two
और पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस के लिए जो मोलर स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का जो फॉर्मूला होता है ये होता है C V plus R divided by one minus alpha, क्योंकि ये मोनोटॉमिक गैस है तो ये हो जाएगा three R by two plus R divided by one minus one by two one by two हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू, तो ये सॉल्व करके हो जाएगा seven R divided by two, तो आंसर थर्ड हो जाएगा।
तो थ्री I by two तो टू हो जाएगा, ये आ जाएगा R by answer हो जाएगा थर्ड।
ठीक है,
ठीक है सर, आगे नेक्स्ट चलते हैं।
अगला क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, a cyclic process is shown on P T diagram, which of the curve show the same process on a P V diagram. तो देखो हमारे साथ ये पीवी डायग्राम दे रखा है, ये पीटी डायग्राम दे रखा है, हमें पीवी के बारे में बात करनी है। तो इससे हमें सिंपल सा समझ में आ रहा है ये जो प्रोसेस है ये तो हमारे पास आइसोबारिक हो गई, मतलब यहाँ प्रेशर कांस्टेंट है। इसमें क्या है हमारे पास, ये आइसोथर्मल हो गई, टेम्परेचर कांस्टेंट है।
टेम्परेचर कांस्टेंट है
अब इसकी बात कर लेते हैं, ये वाली प्रोसेस क्या है, ए से बी। तो अगर मैं लिखता हूँ equation P V equal to N R T, मतलब पी और टी के बीच में लाइन आनी चाहिए हमारे पास। तो P equal to हमने लिखा N R by B equal to T, मतलब ये स्लोप आ रहा तो ये हमारे पास जो B है ये कांस्टेंट होगा, तो B हो जाएगा।
जी,
तो ये हमारे पास कौन सी प्रोसेस हो गई, आइसोकोरिक हो गई,
आइसोकोरिक प्रोसेस हो गई,
आइसोकोरिक हो गई। अब इसको बना लेते हैं। अगर मैं इसको डायग्राम को बनाऊं सिंपल सा, P और B के बारे में बात करनी है हमें, ये P आ गया, ये B आ गया, तो C से B तो सिंपल सा हमें समझ में आ रहा है प्रेशर कांस्टेंट है, तो C से B तो जो आएगा हमारे पास ये रहेगा हमारे पास, ठीक है। अब यहां पे अपन लोग अगर बात करें C से B जो अब हम जा रहे हैं, तो यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो क्या हो रहा है हमारे पास, कम हो रहा है, ठीक है।
कम हो रहा है तो वॉल्यूम भी कम होगा।
तो वॉल्यूम भी हमारे पास कम हो जाएगा, तो ये हमारे पास आ जाएगा इधर, नहीं इधर आएगा ये B और ये आ जाएगा हमारे पास C, ये आ जाएगा हमारे पास, ठीक है।
सी हम्म सी जी
अब ये क्या आइसोथर्मल है, तो पीवी के लिए आइसोथर्मल ग्राफ कैसे आता है, इस तरीके से आएगा।
जी
अब हमारे पास क्या बोल रहा है, जो ए बी है ये क्या है, आइसोकोरिक है, तो वॉल्यूम होगा कांस्टेंट, तो ये आंसर आना चाहिए हमारे पास।
आइसोकोरिक है,
तो ये ग्राफ बनेगा हमारा, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा, ठीक है।
सेकंड हो जाएगा जी।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं हम लोग।
चलिए question number third देखते हैं।
Next
An ideal monatomic gas undergoes a cyclic process A B C A as shown in figure. The ratio of the heat absorbed during A B to the work done on the gas during B C, है ना। Heat absorbed during A B मतलब हमें डेल्टा क्यू ए बी की बात करनी है डिवाइडेड बाय, और वर्क डन बी सी की बात करनी है divided by work done B से लेकर के सी की बात करनी है।
W B C,
ठीक है, हम देख लेते हैं ए बी कौन सा प्रोसेस है और बी सी कौन सा प्रोसेस है। अगर यहाँ पर हम लोग देखें तो वॉल्यूम जो है वो टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल है, वॉल्यूम टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल है इस लाइन में ए से बी में, इसका मतलब प्रेशर कांस्टेंट होगा, है ना। प्रेशर कांस्टेंट है तो ये एक आइसोबैरिक प्रोसेस है, और आइसोबैरिक प्रोसेस में जो डेल्टा क्यू होता है वो N C P delta T लिखते हैं।
ये आइसोबारिक प्रोसेस होगी, N C P delta T होता है,
तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे एन और सी पी को लिख सकते हैं five R divided by two into delta T. A से बी जाएंगे, ए पे टेम्परेचर टी not, B पे टेम्परेचर टू टी not, तो डेल्टा टी जो हो जाएगा वो टी not आ जाएगा।
ये टी not आएगा,
वर्क डन बी से सी की बात करते हैं। बी से सी जो प्रोसेस है, ये जो प्रोसेस है ये आइसोथर्मल प्रोसेस है, और आइसोथर्मल प्रोसेस में वर्क डन का फॉर्मूला होता है N R T L N V two by V one. तो यहां पर हम लोग लिखेंगे एन आर और यहां पर टेम्परेचर जो है वो टू टी not है, L N L N V two by V naught, two V naught by V naught करेंगे तो ये एल एन टू आ जाएगा, two V naught by V naught is two.
two T L N
तो यहां से एन आर और ये एन आर कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा five T naught divided by four, ये टी not भी कट जाएगा ना, ये टी not भी कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा five by four L N two,
four L N two, हाँ कैंसिल हो जाएगा, five L N two हो जाएगा। तो इसका आंसर आ जाएगा अपना थर्ड थर्ड आंसर हो जाएगा।
answer third आ जाएगा जी।
ठीक है, नेक्स्ट की बात करते हैं।
अगला क्वेश्चन करते हैं
नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है three rods of same dimension whose thermal conductivity are three K, two K and K arranged as shown in figure and their ends are at temperature hundred degree, fifty degree and twenty degree Celsius, then the temperature of junction. इस तो इसको सिंपल सा तरीका करने का तरीका क्या है, आप लोग क्या करते हैं, इसका टेम्परेचर टी मान लेता हूं मैं यहाँ पे, तो ये मान लेता हूं सबसे ज्यादा, तो ये इधर हीट ट्रांसफर होगी, इधर यहाँ पे आएगा और ये आएगा।
जी,
तो इसके लिए अगर मैं लिखूं तो इसको अगर मैं बोलता हूँ हीट करंट एच वन, इसको बोलता हूँ मैं एच टू और इसको बोलता हूँ मैं एच थ्री, तो लिखा जाएगा H one plus H two plus H three equal to zero लिखा जाएगा।
जीरो हो जाएगा।
ठीक है, तो यहां से अपने लोग फार्मूला लगाते हैं, टेम्परेचर डिफरेंस कितना हो जाएगा यहाँ से T minus fifty divide by ये कितना आएगा, लेंथ कितनी हमारे पास एल ही है, एल अपॉन के कितना है इसका टू के हो जाएगा, ये लेंथ है इसकी एल डिवाइड बाई ये हो जाएगा टू के एरिया सेम है। दूसरे के लिए लिख लेते हैं, एरिया ए है, तो दूसरे के लिए अगर अपन लोग लिखेंगे तो आ जाएगा T minus hundred divide by L, और ये जो कंडक्टिविटी इसकी दे रखी है वो के ए दे रखा है, के दे रखा है, थ्री के दे रखा है और एरिया हो जाएगा ए। तीसरे के लिए लिखेंगे तो ये आ जाएगा T minus twenty divide by length L, और ये कितना हो जाएगा K into A equal to zero. जब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास जो टी की वैल्यू आएगी वो आएगी सेवेंटी डिग्री सेल्सियस। इसको जब सॉल्व करोगे तो टी इक्वल टू आएगा सेवेंटी डिग्री सेल्सियस, आंसर आ जाएगा इसका सेकंड।
सेकंड आ जाएगा, है ना।
ठीक है,
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है
क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। The spectral energy density distribution E lambda of a black body at two different temperature T one and T two are as shown in figure. If the area under the curve are in the ratio sixteen is to one and T two is two thousand Kelvin, then the value of T one is. ठीक है, हमें पता है कि ये जो स्पेक्ट्रल एनर्जी डेंसिटी का लैम्डा के साथ ग्राफ है, इस ग्राफ का जो एरिया होता है, इस ग्राफ का जो एरिया होता है ये पावर के प्रोपोर्शनल होता है, है ना, और यह रेट ऑफ Heat Transfer के प्रोपोर्शनल होता है, और रेट ऑफ Heat Transfer जो है वो टेम्परेचर की फोर्थ पावर के प्रोपोर्शनल होगा।
पावर क्या आएगा
तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि ये जो एरिया होगा ये प्रोपोर्शनल होगा टेम्परेचर की फोर्थ पावर के। अब क्वेश्चन में क्या है, अगर मैं यहाँ पर एरिया A one A to का रेशियो देखूं तो यहाँ पर अगर हम लोग कहेंगे A one divided by A two का रेशियो अगर देखेंगे तो ये ये हमारे पास T one divided by T two की पावर में फोर आ जाएगा, और ए वन ए टू का जो रेशियो है ये क्वेश्चन में सिक्सटीन के बराबर दे रखा है।
A to, तो ये T one upon T two आ जाएगा, T two
तो टी वन हमें निकालना है, टी टू की वैल्यू दे रखी है टू थाउजेंड, और यहाँ पर इसका फोर्थ रूट लेंगे तो ये टू हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो फोर थाउजेंड केल्विन आ जाएगा, तो टी वन की वैल्यू हो जाएगी four thousand केल्विन, तो आंसर हो जाएगा फोर्थ हो जाएगा, है ना।
four thousand, तो आंसर आ जाएगा इसका फोर्थ हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट करते हैं
नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है energy spectrum of a body shows a maxima around a wavelength of lambda naught. The temperature of this body is increased. It is found that the energy maxima now occur around a wavelength three lambda naught, three lambda naught by four. Power added by black body now is increased by the factor. तो हमसे ये बोला पावर कितनी इंक्रीज हो जाएगी। जैसे अगर हम लोग P की बात करें तो पावर लिखी जाएगी वो क्या चलेगी, T की पावर फोर के साथ चलेगी, ठीक है।
फोर के प्रोपोर्शनल
और फिर अगर बीन डिस्प्लेसमेंट लॉ लगाएं तो क्या आता है लैम्डा एम और T, ये क्या आएगा हमारे पास कांस्टेंट हो जाएगा।
कांस्टेंट आएगा,
मतलब जो P लिखा जाएगा वो डायरेक्टली चलेगा हमारे पास वन अपॉन लैम्डा की पावर फोर।
फोर के प्रोपोर्शनल
तो इसको आगे यहाँ सॉल्व कर लेते हैं।
जी,
तो इसको अगर मैं लिखूं P one upon P two तो ये आ जाएगा lambda two by lambda one की पावर फोर।
lambda two by lambda one lambda one to the power four
तो लैम्डा टू हमें कितना दे रखा है इसको लिख लेंगे थ्री लैम्डा बाई फोर और ये लैम्डा बाई ये लैम्डा not they रखा है तो ये कितना बनेगा, थ्री बाई फोर बनेगा।
ये लैम्डा not, हाँ थ्री बाई फोर बनेगा।
ठीक है, अब हमसे इसमें जो पूछा है कि the power radiated by black body is now increase by factor, तो मतलब पी टू के बारे में बात करेंगे, जब इसको अपने लिखेंगे तो ये इसको मल्टीप्लाई फोर टाइम्स करेंगे तो पी टू जो लिखा जाएगा वो आ जाएगा हमारे पास, ये तो हाँ तो ये टू फिफ्टी सिक्स बन जाएगा, two fifty six P one divide by ये आ जाएगा एट्टी वन।
हम्म P one into four by three की पावर फोर, eighty one,
तो आंसर चेक कर लेते हैं, फर्स्ट आंसर हो जाएगा।
answer first हो जाएगा।
नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन,
देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है, Temperature of two outer surface of a composite slab consisting of two material having coefficient of thermal conductivity K and two K and thickness X and four X respectively. ठीक है, are T two and T one, T two greater than T one. The rate of heat transfer through the slab in the steady state is with, ठीक है, तो ये एक एक्सप्रेशन दे रखा है और हमें इस एक्सप्रेशन में F की वैल्यू बतानी है।
F की वैल्यू पता करनी है,
ठीक है, तो इसको सॉल्व करके देखते हैं। तो देखिए हमारे पास दो स्लैब है, है ना, अगर इसका टेम्परेचर टी वन है, इसका टेम्परेचर टी टू है, यदि मैं इस स्लैब का रेजिस्टेंस are one बोलूं और इसका रेजिस्टेंस अगर हम are to बोले, ठीक है, तो ये are one are to जो है ये सीरीज में आ जाएंगे। तो R one R two series में आ जाएंगे, तो let's say मैं यहाँ पर लिखता हूँ R is equal to R one plus R two, है ना, R one plus R two आ जाएगा।
R one plus R two आ जाएगा, R two
तो आर वन की वैल्यू कितनी होगी, आर वन की वैल्यू हो जाएगी, आर का फॉर्मूला होता है L divided by K A, है ना, तो यहाँ पर जो लेंथ हो जाएगा x divided by K की वैल्यू k दे रखी है into area A मान लेते हैं, plus
के, तो लेंथ हो गई x K area A two four x
R divide L divided by K है, तो लेंथ की वैल्यू यहां पर कितनी हो जाएगी, four x divided by two K into two K into A हो जाएगा।
four x two K A
तो ये टू टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पर इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा three x divided by K A, है ना, three x divided by K A, ये तो हमारा रेजिस्टेंस हो गया।
three K K A.
तो नेक्स्ट पेज पे इसको हम सॉल्व कर लेंगे।
Next page पे
तो यहां पर अगर हम लिखते हैं रेट ऑफ हीट ट्रांसफर, अगर हम लोग क्यू डॉट क्यू डॉट लिखते हैं तो क्यू डॉट होता है delta T divided by R.
R
तो डेल्टा टी की वैल्यू को लेट से हम लोग लिख देते हैं T two minus T one divided by resistance कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा three x divided by K A, है ना।
T one three x upon K,
एक बार अगर इसको हम पीछे वाले एक्सप्रेशन से कंपेयर करके देखेंगे, इस एक्सप्रेशन को यदि आप इस एक्सप्रेशन से कंपेयर करके देखेंगे, है ना, तो ये एफ है और यहाँ पर डिनोमिनेटर में थ्री है, इसका मतलब जो एफ की वैल्यू होगी ये वन बाई थ्री के बराबर हो जाएगी।
तो आंसर वन बाई थ्री है।
ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं।
ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट है, a body is connected to a large body Q through a conducting rod of length L, cross sectional area A and thermal conductivity K. This assembly is placed in an atmosphere of temperature T A and body Q is also maintained at temperature T A. Let the heat capacity of body P is C then its initial at temperature T one. If in time T second temperature of body P two falls to T two, then the choose the correct option. तो देखो सर इसमें हमें क्या बोला, दो बॉडी दे रखी है P और Q, और Q जो है उसको लार्ज बोल रखा है। तो इसको हम लोग आगे सॉल्व करते हैं, जैसे जैसे मान लेते हैं, मान लो ये एक P body है और ये किसी रॉड से कनेक्टेड है, किससे, Q से कनेक्टेड है। इसका टेम्परेचर हमें टी ए दे रखा है और इसका जो टेम्परेचर है वो क्या हो रहा है, T one से टी टू तक जा रहा है।
टी वन से चेंज हो रहा है T to T two तक चेंज हो रहा है,
तो क्या होगा, यहाँ से जो हीट लॉस होगा वो क्या होगा, एक तो सिंपल सा है, एक तो रेडिएशन की वजह से हो जाएगा, एटमॉस्फेयर में जाएगा।
एटमॉस्फेयर में जाएगा
अब इसमें अपना कुछ बोला नहीं तो इसको हम लोग मानेंगे न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग के हिसाब से, ठीक है।
जी, कंडक्शन के कारण हो जाएगा, कंडक्शन के कारण पी से क्यू में जाएगा।
और एक इसमें कंडक्शन कारण होगा, हाँ, तो ये पी से क्यू में जाएगा, तो इसको इक्वेशन लिख लेते हैं हम लोग, माइनस का d Q by d T equal to, यहाँ पे लिखा जाएगा K A delta T divide by, हाँ ये कंडक्शन को delta T divide by L है, ये हमें दे रखा है, प्लस अब हाँ तो कांस्टेंट को अपन लोग मान लें, इसमें सी तो हमें दे रखा है already, तो तो इसको अपन लोग के डैश मान लेते हैं और यहाँ पे लिख लेते हैं अपन लोग ये भी डेल्टा टी आएगा, ठीक है।
by L, ये conduction का हो गया, delta T by L, some constant into temperature difference, let's say K one मान ले, के टू मान लेते हैं या के डैश मान लेते हैं। हाँ जी
तो अब इसमें वैल्यू पुट करते हैं, देखो इसको तो मैं लिख सकता हूँ सिंपल सा, जो हमें दे रखा है सी दे रखा है, तो इसको delta T upon D T लिख लेंगे इक्वल टू, तो ये के ए, अब जो डेल्टा टी है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, डेल्टा टी को कॉमन ले लेते हैं, तो डेल्टा टी को अगर कॉमन ले लें तो ये बनेगा K A divide by L plus K dash, ठीक है।
हाँ, सी डी टी लिख सकते, डेल्टा टी कॉमन ले लेते हैं, plus K dash
तो अब इसको हम लोग लिख सकते हैं D T divide by delta T, यहाँ आ जाएगा K A L plus K dash और यहाँ पे आ जाएगा वन बाई सी।
delta T
यहाँ तक हमने लिख लिया। अब जो टी है इसको अपने लोग जनरल किसी टेम्परेचर में लिखे तो ये कितना लिखा जाएगा, टी मानेंगे, तो इसको अपने लोग लिख लेते हैं इसको माइनस का D T by T minus T A, और ये आ गया हमारे पास one by C K A divide by L into K dash.
T minus T लिख सकते हैं, T minus T T K
अब इसको हम लोग को इंटीग्रेट करना रह गया, तो अगर इसको हम लोग सीधे सिंपल सा इंटीग्रेशन करें तो अगर मैं इसको इंटीग्रेट करता हूँ, इधर आएगा मतलब टाइम था ना वो यहाँ इससे मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग, यहाँ आएगा ये डी टी, ये आएगा डी टी और ये आ जाएगा अपना डी टी। तो इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं, ये यहाँ से इंटीग्रेट करा और ये टी वन से टी टू तक, तो इसको मैं अगर मैं सीधे लिख दूँ ये एल एन का फंक्शन बनेगा, तो एल एन बनेगा T two minus
टी टू तक बिल्कुल T A divided by T one minus T A,
T one minus T A.
T A
एक तो ये आएगा, माइनस हम लोग इधर ले लेते हैं तो माइनस आ गया हमारे पास। अब देखो सर ये तो एक कांस्टेंट है ही, और ये इसका डेटा हमें दे रखा है, तो इसको तो हम लोग कुछ छेड़ेंगे नहीं, इसको कांस्टेंट को के बाई सी मान के कांस्टेंट मान लेते हैं।
हाँ, के बाय एल सी लिख सकते हैं। हम्म
तो ये कितना आ जाएगा के ए एल सी, और यहाँ आ जाएगा टी प्लस इसको कांस्टेंट मान लेते हैं, इसको के मान के डबल डैश मान लेते हैं, ठीक है।
हम्म
तो अपने लोग ऑप्शन चेक करें तो यही आंसर अपना होना चाहिए।
बिल्कुल,
तो एक बार आंसर चेक करते हैं, आंसर आ जाएगा अपना इससे फर्स्ट आंसर सही है, ठीक है।
फर्स्ट आंसर सही है। चलिए
चलो आगे बात करते हैं एक बार question number nine,
चलिए क्वेश्चन नंबर nine देखते हैं। The P V diagram represents the thermodynamic cycle of an engine operating with an ideal monatomic gas. The amount of heat extracted from the source in a single cycle. ठीक है, तो एक साइकिल में हमसे ये पूछा है कि कितना हीट एक्सट्रैक्ट होगा, है ना। तो सोर्स से जब हीट एक्सट्रैक्ट हो रहा है, है ना, इसका मतलब डेल्टा क्यू पॉजिटिव है, ठीक है, और डेल्टा क्यू पॉजिटिव है, ये पीवी डायग्राम है, तो ये जो ये जो प्रोसेस है ये आइसोकोरिक है, ये जो प्रोसेस है ये आइसोबारिक है।
delta Q positive होगा। मैं इससे पहले ये पता कर लेते कि मतलब डेल्टा क्यू कहाँ पे है,
तो आइसोबारिक और आइसोकोरिक दोनों ही प्रोसेस में टेम्परेचर बढ़ने से डेल्टा क्यू पॉजिटिव होता है, क्योंकि एक में तो होता है delta Q equal to N C P delta T, एक होता है एनसीवी डेल्टा टी।
बारीक है, हम्म
तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या होगा, डेल्टा क्यू पॉजिटिव होगा। यहाँ पर अगर हम लोग टेम्परेचर देखें, अगर हम यहाँ का टेम्परेचर देखें, यहाँ पर अगर हम एक आइसोथर्म बनाए और let's say यहाँ पर एक आइसोथर्म बनाए और यहाँ पर एक आइसोथर्म बनाए, तो हम देख रहे हैं कि इससे ज्यादा इन दोनों का टेम्परेचर है और इससे ज्यादा इन दोनों का टेम्परेचर है। तो इस वाले प्रोसेस में और इस वाले प्रोसेस में, इन दोनों प्रोसेस में जो टेम्परेचर होगा वो इंक्रीज होगा।
इंक्रीज होगा,
तो let's say इस वाले प्रोसेस में जो हीट आ रही है उसे मैं क्यू वन बोल देता हूं, इस वाले में क्यू टू बोल देता हूं। तो हमें क्यू वन और क्यू टू का सम पूछा है, इन दोनों में तो हीट रिजेक्ट होगी, तो बाकी दो प्रोसेस की बात हम नहीं करेंगे। तो let's say अगर हम Q की बात करते हैं तो ये Q किसके बराबर हो जाएगा, Q बराबर हो जाएगा Q one plus Q two.
Q one plus Q two,
तो Q one को हम लोग लिख लेते हैं N C V delta T, है ना। तो यहां से लिखेंगे हम लोग N, और ये monatomic gas है तो C V हो जाएगा three R by two, है ना, और इंटू डेल्टा टी लिखना है, है ना।
N C V delta C V three R by two और डेल्टा टी लेंगे
तो डेल्टा पी अगर इसको नाम दे देते हैं वन टू और इसको थ्री कह देते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा T two minus T one plus, यहां से यहां तक लिखेंगे इसे हम N C P delta T लिख सकते हैं, तो इसको लिख सकते हैं प्लस एन सी पी हो जाएगा five R divided by two into delta T को हम लोग लिख सकते हैं T three minus T three minus T one, ठीक है।
टू और three T one T three minus T two
अब इन सब में से क्या कर सकते हैं, इन सब में से हम let's say N और आर को अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो एक बार हो जाएगा एन आर टी टू, एक बार हो जाएगा एन आर टी वन, और एन आर टी को हम लिख सकते हैं पी वी। तो ये जो Q हो जाएगा, यहां से हम इसको लिखेंगे तो ये हो जाएगा three by two, three by two into N R T two, N R T two को हो जाएगा two P naught V naught, तो ये हो जाएगा two P naught V naught minus N R T one हो जाएगा P naught V naught,
two P naught
प्लस यहां से देखेंगे तो फाइव बाई टू यहां पर बाहर लिख लें, ठीक है। और एन आर टी थ्री कितना होगा, एन आर टी थ्री हो जाएगा four P naught V naught और एन आर टी टू हो जाएगा two P naught V naught. ये डिफरेंस हो जाएगा यहां से two P naught V naught, ये हो जाएगा पी not we not, ये हो जाएगा three P naught V naught by two, five P naught V naught by two. तो ये हो जाएगा आ, ये हो जाएगा three by two P naught V naught plus five P naught V naught, तो ये हो जाएगा सॉल्व करके thirteen P naught V naught by two, ठीक है।
Five P naught V naught thirteen,
चलिए देखिए ना, यहाँ पर टी वन के बदले यहाँ टी टू आना चाहिए ना, क्योंकि जब हम यहाँ से यहाँ तक कर रहे हैं तो ये T three minus T two आएगा, ठीक है।
यहाँ पर टी टू आएगा। हम्म तो ये टी टू माना है हम लोगों ने, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो ये बोला है an ideal enclosed vertical cylinder container support a freely moving piston of mass m. The piston and cylinder have equal cross sectional area A. When the piston is in equilibrium, the volume of gas is V naught and its pressure is P naught. The piston is slightly displaced from the equilibrium position and released. Assume the system is completely isolated from its surrounding. The piston executes a simple harmonic motion with frequency. तो इसमें क्या हमें एक वर्टिकल सिलेंडर दे रखा है और उसमें एक पिस्टन लगी है जिसका मास हमें दे रखा है m, ठीक है। तो ये पहले तो क्या इक्विलिब्रियम में है, तो अगर मैं इसको बनाने की कोशिश करूं तो कुछ इस तरीके से अपन लोग बनाएंगे। ये मान लो ये वर्टिकल सिलेंडर है और यहाँ पे ये पिस्टन लग रखा है, तो इस पे एक इसका वेट एक्ट करेगा एम जी और यहाँ पे ये प्रेशर है पी not और ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा P A T M.
P naught P A T M
तो अब ये इक्विलिब्रियम में है तो इसका एरिया हमें बता रखा है ए। तो अगर इक्विलिब्रियम की बात करें तो डाउनवर्ड जितना फोर्स लगेगा उसको ऐड कर लेते हैं, उसके बराबर होगा वर्टिकल के बराबर। तो इसको अगर मैं लिखूं पी not equal to आएगा हमारे पास M G divide by A plus P A T M.
plus P A T M
तो ये हमने इक्विलिब्रियम कंडीशन लिख ली, ये तो हमारी इक्वेशन आ गई फर्स्ट, ठीक है।
जी
अब ये क्या बोला इसमें एस एच एम कराना, मतलब इसको हम थोड़ा सा डिस्प्लेस कर लेते हैं।
जी
जब डिस्प्लेस अगर हम लोग करें इसे, मान लो ये इक्विलिब्रियम कंडीशन से इसका जो वॉल्यूम था ये इक्विलिब्रियम कंडीशन है और इसको डिस्प्लेस करके यहाँ ले आए, तो जो डेल्टा बी आएगा हमारे पास वो कितना हो जाएगा ए इंटू एक्स। इसको कितना मान लेते हैं,
एक्स मान लेते हैं
ये एक्स मान लेते हैं, ठीक है। अब हम लोग जब इसमें हमारे पास डेल्टा बी आ गया तो अब जो प्रेशर हमारे पास आएगा वो उसको मान लेते हैं हम लोग पी टू मान लेते हैं, ठीक है।
जी,
अब इसको हम लोग अगर सॉल्व करें तो जो वॉल्यूम आएगा हमारे पास बी टू वो कितना आ जाएगा हमारे पास बी not minus का ए एक्स, ठीक है।
एक्स जी,
अब इसको दोबारा देखते क्या बोला है इसमें कि ये बोला है an ideal gas is enclosed in container, assume the system is completely isolated हमें दे रखा है, तो उसमें क्या लगाना हमें P one B one की power gamma equal to constant. तो हमें रिस्टोरिंग से फोर्स निकालना है असल में।
जी।
तो इसको हम लोग क्या करते हैं, ये पीबी की power
Gamma equal to constant,
constant है, तो अगर मैं इसको डेल्टा पी अपॉन पी लिख लेते हैं plus gamma delta B by B, तो ये डेल्टा पी जो आएगा ये रिस्टोरिंग फोर्स का काम करेगा।
gamma delta V by V equal to zero कर सकते हैं।
इसको रखेंगे जीरो, तो यहाँ से अपने लोग डेल्टा पी अगर मैं लिखूंगा तो आ जाएगा ये gamma by B into यहाँ आ जाएगा पी, एक यहाँ पे आएगा हमारे पास माइनस।
Delta V by P एक माइनस वन लगा सकते हैं,
अब हमें लिखना है इसमें फोर्स लिखना है, तो डेल्टा पी तो ये है ही। अब मैं अगर फोर्स की बात करूं तो रिस्टोरिंग फोर्स जो होगा उसको हम लोग लिखेंगे Delta P into area, तो ये आएगा माइनस का gamma delta B by B into P into area, ये आ गया हमारे पास।
delta P into area.
तो अब अगर मैं इसमें डेल्टा बी की वैल्यू रखूं तो आएगा minus gamma delta B by B into नहीं डेल्टा बी को हमें रखना है इसमें, एक मिनट इसको यहां से पूरा लिखते हैं। जो एफ आएगा माइनस का gamma delta B by B into P into A, ठीक, इसको हम अपने लोग लिख लेते हैं माइनस का गामा।
जी
तो जो डेल्टा बी है इसको तो मैं सिंपल सा ए इंटू एक्स लिख लेता हूं, divide by B into P into A, ठीक है सर।
जी
अब इसको अपने ना जो ये जो टर्म बनेगा हमारे पास यहां से ये
ये कांस्टेंट हो गया एस एच एम का,
एस एच एम का कांस्टेंट हो गया। तो इसको अगर आप लोग अपने कंपेयर करें F equal to minus K X है, तो हमारे पास के की वैल्यू आ गई है, ठीक है।
minus के x हम्म हम्म
तो के की अगर मैं वैल्यू लिखता हूं यहाँ पे, के जो बना हमारे पास वो कितना आ गया, माइनस का gamma
A P A by V
P A square by B बन गया ये, ठीक है।
V
तो ये आ गया। तो फॉर्मूला जो लिखेंगे आप लोग, उसमें पूछा क्या, टाइम पीरियड पूछा है क्या या फ्रीक्वेंसी पूछी है,
hmm फ्रीक्वेंसी पूछिए।
फ्रीक्वेंसी पूछी है।
हम्म
तो जो टाइम पीरियड का फार्मूला होता है वो हम लोग सिंपल सा क्या लिखते हैं, T equal to under root two pi M by K लिखते हैं सिंपल सा,
हाँ तो ये हो जाएगा।
एम बाई के। तो फ्रीक्वेंसी कितना हो जाएगा one upon two pi K by M, K की वैल्यू रख देते हैं यहाँ पे, तो ये बनेगा one upon two pi, K की वैल्यू रखिए तो आ जाएगा ये gamma A square P into V into M, ठीक है।
ji हम्म M
तो ये आना चाहिए हमारे पास। तो अगर हम लोग ऑप्शन चेक करें तो हमारे पास one upon two pi A square gamma P naught N into M V naught है। तो हमने यहाँ पे जो पी माना ना, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे पी not और ये आ जाएगा we not. तो आंसर अपना सही हो जाएगा, थर्ड सही हो जाएगा, ठीक है।
थर्ड वाला जी।
अब सर नेक्स्ट वाली बात करते हैं, एक बार कर लेते हैं इसे।
Question number
Question number eleven,
question number eleven देखिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या है, Figure shows a cylinder tube of volume V with adiabatic wall containing an ideal gas, ठीक है। The internal energy of an ideal gas is given by one point five N R T, है ना। एक छोटी सी बात यहाँ देख लेते हैं, internal energy one by five N R T का क्या मतलब है। इंटरनल एनर्जी हम लोग लिखते हैं N C V T, और ये किसके बराबर है, है ना, ये बराबर है one point five N R T के बराबर है।
N C B one point five one point five N R T,
इसका मतलब सी वी की वैल्यू जो है, है ना, one point five are है, मतलब three are by two, इसका मतलब ये मोनोटॉमिक गैस है, है ना, ठीक है।
वो three by two three by two monoatomic है,
अब आगे देखते हैं, the tube is divided into two equal part by a fixed adiabatic wall, equal part है, ठीक है। तो let's say मैं इसका वॉल्यूम we we कह देता हूं और इसका भी वॉल्यूम we कह देता हूं।
दोनों वॉल्यूम बराबर मान लेते हैं, हाँ वॉल्यूम भी हो जाएगा,
इन्होंने वी कहा है, इस वी से कोई ज्यादा मतलब नहीं है, है ना। हम लोग दोनों का वॉल्यूम अलग अलग वी और वी मान लेते हैं, है ना, दोनों का वॉल्यूम इक्वल है।
ठीक है।
Initially the pressure and temperature are P one T one on the left and the P two T two on the right. The system is left for the sufficient time so that the temperature become equal on the two side. ठीक है, तो हमें पूछा है कि work done by the gas on the left part is. तो देखिए बहुत सिंपल सी बात यहाँ पर करते हैं कि कह रहे हैं ये हमारे पास है ना, एक बार क्वेश्चन आप समझ लीजिए क्योंकि इसमें इसके आगे जो है वो चार क्वेश्चन फॉलो होगा इसी क्वेश्चन के बेसिस पर। तो देखिए हमारे पास ये एक कंटेनर है जिसको हमने दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया। बाहर का जो वॉल है वो तो एडियाबेटिक है, मतलब एटमॉस्फेयर से कोई हीट का एक्सचेंज नहीं होगा, लेकिन जो ये बीच वाला जो पिस्टन है, बीच वाला जो वॉल है, ये फिक्स है, डिस्प्लेस नहीं होगा और डायथर्मल है, लेकिन हीट का एक्सचेंज होगा, है ना।
हीट का एक्सचेंज होगा, मतलब डिस्प्लेस नहीं होगा तो तो वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आएगा,
हाँ, डिस्प्लेस नहीं होगा लेकिन हीट ट्रांसफर होगा, वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। अब देखते हैं, तो अगर हीट ट्रांसफर होगा इसका मतलब ये कह सकते हैं कि अगर शुरू में temperature T one T two अलग अलग है, जब लास्ट में इक्विलिब्रियम आ जाएगा तो टेम्परेचर सेम हो जाएगा, ठीक है।
तो
अब क्वेश्चन नंबर इसका पहला क्वेश्चन देखते हैं, work done by the gas on the left part. Left part पे वर्क डन, भाई पिस्टन डिस्प्लेस ही नहीं हुआ तो वर्क डन जीरो हो जाएगा।
डिस्प्लेस ही नहीं हुआ, जीरो हो जाएगा, तो वो सेकंड आएगा,
तो पहले पार्ट का जो आंसर है वो हो जाएगा सेकंड हो जाएगा और वो जीरो हो जाएगा, ठीक है।
ठीक है।
अब देखते हैं, हम बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन पे आ जाते हैं, है ना।
नेक्स्ट पे लिखते हैं सेकंड क्वेश्चन इसका है,
यदि हम सेकंड क्वेश्चन में देखें, है ना, यदि हम सेकंड क्वेश्चन में देखें तो देखिए यहाँ पर क्या है, सेकंड क्वेश्चन में पूरा क्या पूछा है, the final pressure on the two sides are, ठीक है, फाइनल प्रेशर पूछा है।
final pressure पूछा
आगे के क्वेश्चन में फाइनल टेम्परेचर भी पूछा है, है ना। तो एक काम हम ये कर सकते हैं कि इन दोनों क्वेश्चन को जो है एक साथ सॉल्व कर लेंगे, इसके आगे के क्वेश्चन में फाइनल टेम्परेचर भी पूछा हुआ है।
ये तो
तो let's say इसका प्रेशर पी वन, इसका टेम्परेचर टी वन, इसका प्रेशर पी टू और इसका टेम्परेचर टी टू।
टी टू ये दे रखा है ना तो हाँ
तो उसको नेक्स्ट स्लाइड में सॉल्व करेंगे, है ना। तो
टेम्परेचर सर सेम हो जाएगा,
जी। तो नेक्स्ट स्लाइड में हम ये कह सकते हैं कि लेट से इसका प्रेशर जो है आ,
पी ए मान लेते हैं
ये पी ए मान लेते हैं और इसका प्रेशर हम पी बी मान लेते हैं, इसका टेम्परेचर फाइनल टी मान लेते हैं और इसका टेम्परेचर फाइनल टी मान लेते हैं और सभी का वॉल्यूम we मान लेते हैं, है ना, सभी का वॉल्यूम हम लोग वी मान लेते हैं।
इसको, पी बी और इसका टेम्परेचर we मान लेते
एक काम और करते हैं, मान लेते हैं यहाँ पर number of mole N one है और यहाँ पर number of mole N two है, इसमें भी number of mole N one होगा और यहाँ भी number of mole N two होगा।
हैं, N N two होगा,
तो नंबर ऑफ मोल अगर मैं लिखना चाहूँ यहाँ से एन वन, है ना, तो एन वन किसके बराबर हो जाएगा, आ, ये हो जाएगा P one V divided by R T one.
P one V upon R T one
और इसी तरह से अगर हम लोग number of mole N two लिखना चाहेंगे तो ये हो जाएगा P two V divided by divided by R T.
R T two, ठीक है,
ये तो हमने number of mole N one और एन टू लिख लिया। एक छोटी सी बात क्या कह सकते हैं कि हीट इन दोनों में तो एक्सचेंज होगा लेकिन एटमॉस्फेयर से नहीं होगा, इसका मतलब पूरे सिस्टम की इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट रहेगी।
कांस्टेंट रहेगा।
तो यदि हम इंटरनल एनर्जी लिखना चाहें, let's say इसकी इंटरनल एनर्जी लिखते हैं, तो इंटरनल एनर्जी का जो फॉर्मूला दे रखा है वो क्वेश्चन में ही दे रखा है ना, one point five N R T दे रखा है।
हाँ, one point five N R T देना,
तो अगर मैं इस वाले की इंटरनल एनर्जी लिखूं तो पहले वाले की इंटरनल एनर्जी लिखेंगे one point five into number of mole, यहां से लिखेंगे एन वन की जगह पर क्या लिखेंगे P one V divided by R T one, है ना, one point five into N into R into T one, ये पहले वाले की एनर्जी हो गई।
P one V R T one T one T one,
इसी तरह से अगर हम दूसरे पार्ट की एनर्जी लिखेंगे तो ये हो जाएगा one point five into P two V divided by R into T two, है ना, divided into
तो ये आ जाएगा one point five P two V R T two T two R T two हो जाएगा,
into R T two, है ना। हम फॉर्मूला लिख रहे हैं एन सी वी टी, ये वाला फॉर्मूला लिख रहे हैं, internal energy N C V T लिख रहे हैं, is equal to.
डेल्टा टी
अब यदि हम फाइनल लिखना चाहें तो फाइनल टेम्परेचर दोनों में दोनों में सेम हो जाएगा।
सेम हो गया,
तो नंबर ऑफ मोल्स जो है, अगर मैं टोटल लिखूं, दोनों की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी भी सेम है, तो मैं लिख सकता हूं N one plus N two into C V into T.
ठीक है,
चलिए, तो N one plus N two अगर मैं लिखना चाहूं तो यहां से लिखूंगा P one V divided by R T one plus P two V divided by R T two, ये हो जाएगा N into three R by two into final temperature T.
P two V R T two N आ गया, three two into T आ गया,
अब देखिए काफी सारी चीजें यहाँ पर कैंसिल हो जानी है, तो यहाँ पर ये आर टी वन और ये आर टी वन कैंसिल हो जाएगा, आर टी टू और ये आर टी टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है।
वी भी दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएगा,
और V जो है, है ना, V ये पूरे एक्सप्रेशन से ये वॉल्यूम कैंसिल हो जाएगा, ये वाला R और ये वाला R और ये वाला R cancel हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव और ये वन पॉइंट फाइव और ये थ्री बाय टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है।
वन पॉइंट फाइव भी कैंसिल हो कैंसिल हो
अब बचा क्या यहाँ पे, यहाँ पे बचेगा
P one
P one,
plus P two
है ना, यहाँ पे बचेगा P one plus P two is equal to, यहाँ पर बचेगा P one by T one plus P two by T two into temperature T.
P two equal to T one plus P two by T two T two into T. तो शायद टेम्परेचर निकालेंगे T
तो यहाँ पे temperature T कितना आ जाएगा, P one plus P two into T one T two divided by P one T two plus P two T one.
T one.
एक छोटी सी बात देखते हैं, ये जो क्वांटिटी है P one T two plus P two T one, इसे लैम्डा कह देते हैं, है ना।
हम्म
इसे अगर हम लैम्डा कह देंगे तो ये हो जाएगा P one plus P two into G, तो बोल रखा है T one T two divided by lambda, ऐसा क्वेश्चन में बोल रखा है, ठीक है।
ये सर इसमें क्वेश्चन में हमें बोल रखा है lambda hmm T two lambda.
तो अगर हम देखें तो ये टेम्परेचर आ गया, ये एक्चुअली अगले पार्ट का, थर्ड पार्ट का आंसर है ये, है ना।
ये इसका थर्ड क्वेश्चन, हाँ थर्ड पार्ट का है,
थर्ड पार्ट का आंसर हो जाएगा, ये है P one plus P two T one T two divided by divided by lambda, तो P one हाँ डिवाइडेड बाय लैम्डा आ रहा है, तो ये फर्स्ट आंसर हो जाएगा, है ना, T one T two P one plus P two divided by lambda.
thirty divide by lambda आ रहा है, तो फर्स्ट हो जाएगा।
तो ये हमने थर्ड पार्ट सॉल्व कर लिया।
हाँ अब सर इसका ये बचता क्वेश्चन, हाँ सेकंड पार्ट वाले पे, तो प्रेशर पूछा है,
चलिए अब आ जाते हैं एक बार सेकंड पार्ट सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो जी प्रेशर पूछा है, एक बार टेम्परेचर लिख लेते हैं, है ना। तो टेम्परेचर हमने लिखा था T one T two into P one plus P two divided by P one T two plus P two T one, है ना।
हाँ T two P two divide by lambda lambda T one आ गया।
तो ये पूछा गया था। अब देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में देखें।
हाँ नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं,
अब नेक्स्ट स्लाइड की अगर बात करें तो हमें हम इस, इस, इस वाले पार्ट की बात करते हैं। तो हमें इसका टेम्परेचर पता है, हमें इसमें नंबर ऑफ मोल्स पता है, वॉल्यूम पता है, तो प्रेशर निकाल सकते हैं।
प्रेशर आ जाएगा P V
तो अगर मैं यहाँ पर प्रेशर लिखूं P, तो मैं P one लिखता हूँ, P one नहीं P A लिखता हूँ, जो पहले वाले पार्ट का फाइनल प्रेशर जिसे हम P A बोल रहे थे।
P A
तो P A क्या हो जाएगा, N one R T divided by V, ठीक है।
B, ठीक है,
और इसी तरह से अगर हम P B लिखेंगे तो ये हो जाएगा N two R T divided by V, ठीक है।
divide by B आएगा,
एन वन जो हमने पहले लिखा था, एन वन एन वन हमने लिखा था P one V divided by R T one, है ना।
R T one
इसी तरह से एन टू भी लिख सकते हैं। तो एन वन के बदले हम लोग लिखेंगे P one V divided by R T one into R, और टी यहां से लिख देते हैं, टी यहां से लिख देंगे T one T two into P one plus P two divided by, इसको लैम्डा लिख लेते हैं, ठीक है।
R T P one plus P two, इसको लैम्डा ही ले लेते हैं, ठीक है,
तो यहां से अगर देखें तो ये टी वन और ये टी वन कैंसिल हो जाएगा, ये आर और ये आर कैंसिल हो जाएगा, तो ये वाला हो जाएगा P one into volume into T two into P one plus P two divided by divided by lambda.
are से are cancel, P V P two
इसी तरह से अगर हम इसी तरह से अगर हम प्रेशर बी पे लिखें, है ना, प्रेशर बी पे लिखें तो हम सिमेट्री से लिख सकते हैं।
lambda
तो पी वन के बदले हमारे पास P to आ जाएगा, P two V T two के बदले टी वन आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा P one plus P two divided by divided by lambda, ठीक है।
P two V T one आ जाएगा, P two divide by lambda आ जाएगा,
देखिए यहाँ पे वॉल्यूम है ना, तो यहाँ पे भी वॉल्यूम आएगा, है ना, तो ये वॉल्यूम और वॉल्यूम कैंसिल आउट हो जाएगा।
कैंसिल हो जाएगा, तो वॉल्यूम नहीं बचेगा,
तो अगर हम देखें तो ये वॉल्यूम यहाँ पर नहीं बचेगा, है ना, तो ये वॉल्यूम यहाँ पर नहीं बचेगा, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा पी वन, और यहाँ पर भी
वॉल्यूम नहीं होगा।
यहाँ पर भी वॉल्यूम नहीं आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा पी टू। अब ऐसा करते हैं, ये हमने आंसर निकाल लिया, तो अब ऑप्शन चेक करके देखते हैं, ठीक है।
अब आंसर चेक कर
तो अगर हम ऑप्शन चेक करके देखें तो ये ऑप्शन जो है हमारा ये सेकंड वाला करेक्ट हो जाएगा, है ना।
सेकेंड
यहाँ पर देखिए पी वन टी टू है, तो ये हो जाएगा P one T two P one plus P two, और ये हो जाएगा P two T one into P one plus P two, ठीक है। तो ये लेफ्ट साइड और राइट साइड का प्रेशर हमने कैलकुलेट कर लिया।
आ जाएगा,
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। देखिए फोर्टीन में क्या पूछा है कि the heat flow from the gas on the right to the gas on the left, है ना, यहां से यहां कितना हीट ट्रांसफर हुआ ये हमें बताना है। तो शुरुआत में जो लेफ्ट वाला पार्ट है, ठीक है, उसका टेम्परेचर टी वन था, बाद में टेम्परेचर टी हो गया, तो इसका मतलब है कि हीट फ्लो हुआ है, तो ये मान लेते हैं कि टेम्परेचर कम हुआ होगा, ठीक है।
टी हो गया तो मतलब हीट फ्लो होगी इसमें,
तो हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि अगर हमें बताना है कि कितना हीट फ्लो हुआ और वॉल्यूम कांस्टेंट रहता है, ठीक है, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि डेल्टा क्यू जो है वो कितना होगा, ये N C V delta T होगा, तो इसमें जो नंबर ऑफ मोल है वो एन वन हो जाएगा, सीवी मोनोटॉमिक गैस का थ्री are by two हो जाएगा, और जो टेम्परेचर है उसे हम लिख सकते हैं T one minus T, ठीक है।
ठीक है। C V delta T होगा, T one minus T
अब देखें कि number of mole N one ये कितना है, ये मैं जो है पिछले दो तीन बार हम लोग बात कर चुके हैं, टी जो है ये हम लोग कैलकुलेट कर चुके हैं, एन वन और टी की वैल्यू आप इसमें पुट कर दीजिए, ठीक है, और उसके बाद आप सॉल्व करके देख लीजिए, इसका जो आंसर आ जाएगा वो वो चौथा आ जाएगा, ठीक है।
fourth आ जाएगा, ठीक है,
टी हम लोग कैलकुलेट कर ही चुके हैं और एन वन भी जो है ये पहले मैंने आपको बताया है, ये दोनों वैल्यू पुट करके सॉल्व कर लीजिए तो डेल्टा क्यू आ जाएगा।
ठीक सर। नेक्स्ट, हाँ अगले क्वेश्चन चलते हैं हम लोग।
चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है during an experiment an ideal gas is found to be obey a condition P square by rho constant constant दे रखा है and rho is the density of gas is, इसमें बोला था gas is initially at temperature T, pressure P and density rho, the gas expand such that density change to P rho by two. तो इसमें हमें सॉल्व करना है, मतलब पहला वाला चेक करते हैं the pressure of gas change to under root two P, मतलब हर एक चेक करने हैं। तो जैसे मैं इसको अगर मैं सिंपल सा लिखना चाहूँ पीवी के, ये हमें पी दे रखा है और रो दे रखा है, तो अब हमसे ये बोला है अगर हमने इसकी डेंसिटी को कितना कर दिया, रो रो बाई टू कर दिया, तो सिंपल सा ये जो अगर मैं इसको लिखूं पी स्क्वायर बाई रो है, तो इसको सिंपल ये कांस्टेंट हमें दे रखा है, ठीक है। तो इसमें हमसे बोला है the pressure of the gas change to, तो पी कंडीशन लगा देते हैं पी वन अपॉन, ये ऐसे लिखते हैं P one upon rho one, simple इसको आगे लिख लेते हैं, हमें दे रखा है P square by rho equal to constant है, ठीक है, तो इसको आप लिख लो P P one square P two square rho one into rho two. अब हमें पी वन तो पी वन बता रखा है इसमें, तो इसको तो मैं पी लिख लेता हूँ। पी टू स्क्वायर के बारे में हमें बात करनी है, ये स्क्वायर आएगा, ये पी वन आ गया, नहीं ये रो है,
रो वन आ गया।
rho one by rho two. पहले तो रो है, अब कितना हो गया ये रो बाई टू हो गया, तो ये कैंसिल हो गया। तो जो पी टू बनेगा वो आ जाएगा P divide by root two. अब इसको चेक करते हैं पहला ऑप्शन अपना सही है या गलत है। तो इसमें हमें क्या बोल रहा है, the pressure of the gas change to under root two P. तो पहला तो अपना गलत हो गया, पहला ऑप्शन नहीं आएगा। ठीक है, अब ये बोला है टेम्परेचर के बारे में बात करनी, the temperature of the gas change to under root two T. तो इसको क्या करते हैं, जो फंक्शन हमें दे रखा है इसको हम लोग ले जाते हैं टी की फॉर्म में।
जी।
ठीक है, तो एक बार इसे रफ कर लेते हैं यहाँ से। ये तो हम लोग पहला ऑप्शन चेक कर लिया। तो P square by rho equal to हमें दे रखा है कांस्टेंट। तो हमने इसमें से P को एलिमिनेट करना है, तो अगर मैं लिखूं P B equal to हम लोग लिखेंगे एन आर टी, या P B equal to M, ये स्मॉल है ये कैपिटल है, आर टी आ जाएगा। तो P equal to बनेगा, ये M जो B है इधर आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, डेंसिटी हो जाएगी, rho by capital M into R T आ जाएगा। ठीक है, तो अब हम लोग यहाँ से अगर इसको चेक करें तो ये जो है ये तो सब कांस्टेंट ही हो जाएगा, ये आर और एम, इससे तो हमें मतलब ही नहीं है। तो P को मैं सीधे यहाँ पे टी रो इंटू टी रख देता हूँ। तो यहाँ से जब अपने लोग लिखेंगे तो ये आ जाएगा अपने पास rho square T square divide by rho, ये कितना आ गया कांस्टेंट, या इसको मैं लिख दूं रो टी स्क्वायर, ये कांस्टेंट बनेगा। तो पहले हमें कंडीशन दे रखा है जो रो है, फिर इसको कर दिया रो बाई टू, तो टेम्परेचर पहले कंडीशन को लिख लेता हूं मैं, rho one T one square rho two two T T two square. तो ये तो रो है, ये टी स्क्वायर है, ये रो बाई टू हो गया और टी टू स्क्वायर। तो ये रो से रो कैंसिल हो जाएगा, तो टी टू अगर मैं लिखूं तो ये आ जाएगा under root two into T. Check करते हैं आंसर। तो ये बोला था temperature temperature of the gas change to under root two T, तो ये अपना आंसर सही है।
तो temperature सही है।
ठीक है, तो सेकंड तो सही है। अब नेक्स्ट वाला पढ़ते हैं। ये बोला था graph of the above process on the P and T diagram is parabola. तो P और T के बारे में अगर अपन लोग बात करें अभी हमने जो इक्वेशन लिखी थी, P को देखो, P और T के बारे में बात करते हैं। हमें क्या यहाँ से रो को एलिमिनेट करना पड़ेगा। तो अगर मैं इसी को लेके चलता हूं, यहाँ से जो रो अपने रो लिखते हैं, तो मैं रो को अगर सीधे लिख दूं, ये डायरेक्टली चलेगा किसके साथ, P by T के साथ। इसको यहां रखें तो ये बनेगा P square P और ये T यहां आ जाएगा इक्वल टू कांस्टेंट। तो मतलब P और जो T आएगा हमारे पास ये कांस्टेंट आ गया। तो क्या ये P और T constant है तो क्या आएगा, ये हमारे पास हाइपरबोला होना चाहिए।
हम्म
तो the graph of P T graph नहीं, the graph of the above process on P T is diagram is parabola. Parabola तो है नहीं, हाइपरबोला आएगा।
हम्म
ये बोला था graph of above process on the P T diagram is hyperbola. तो आंसर कौन सा, ये चौथा भी सही है। तो इसके दो आंसर सही है सर, दूसरा और चौथा, ठीक है।
चलो जी
तो इसमें हम लोग पीटी तो सिंपल है, ये by by x equal to constant आ गया, इसको मैं ये बोल दूं जो पी है वो डायरेक्टली चलेगा वन बाई टी के साथ, तो ये हाइपरबोला का ठीक।
ठीक इक्वेशन
तो अब आगे बात कर लेते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन।
जी
तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बोला है, a gas in container A is in thermal equilibrium with another gas in container B, both contain equal masses of two gases, which of the following can be true. तो क्या हमारे पास थर्मल इक्विलिब्रियम दे रखा है, मतलब दोनों का टेम्परेचर सेम है, और इसमें जो गैस हमें बता रखी है कि इक्वल मासेस है, तो इसका मतलब है इसके नंबर ऑफ मोल्स दोनों के बराबर नहीं होंगे, ठीक है।
हम्म जी
तो पहले तो कंडीशन मैं लिख लेता हूँ, टेम्परेचर जो T one equal to क्या होगा, ये टी टू होगा, और number of moles N one equal to N two नहीं होगा, ठीक है। तो अब इसको अपन लोग लेके चलते हैं। तो P T one और टी टू की बात करें तो इसको मैं लिख सकता हूँ P A B A divided by N one P B B B divided by N two, मतलब ये कंडीशन हमारे पास सेटिस्फाई होनी चाहिए।
हम्म
तो एन वन एन टू तो बराबर है नहीं, तो इसका मतलब पी ए पी बी बराबर नहीं होंगे, तो ये पहला वाला तो गलत हो गया ऑप्शन। दूसरी बात करते हैं, अब ये दोनों अगर बराबर नहीं तो पी ए बी ए में बात करें तो अगर एक सेम हो गया तो दूसरा डिफरेंट होना चाहिए, तो अपना ये सेकंड आंसर सही हो जाएगा।
बिल्कुल
ऐसे इसकी बात करें तो ये थर्ड आंसर सही हो जाएगा, ठीक है।
हम्म
तो और ये लास्ट वाला तो सही होगा नहीं क्योंकि एन वन एन टू है इसमें, तो ये अपना गलत हो गया, तो आंसर हो जाएगा second and third.
जी।
Next question देखते हैं।
चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में है, a composite block is made of slab A B C D and E of different thermal conductivities, ठीक है, and size given in terms of length L as shown in figure. All slabs are of same width. Heat Q flows from left to right through the blocks, ठीक है, then in steady state. अब इस क्वेश्चन में पहला ऑप्शन दिया हुआ है कि हीट flow through A and E are same. अब देखिए हीट जो है वो यहां से जाएगा, है ना, हीट यहां से जाएगा और लेट से यहां से बाहर निकलेगा।
हम्म
तो एक बात तो हम कह सकते हैं कि अगर ये वाला हमारा स्लैब ए है, ठीक है, और ये वाला स्लैब हमारा ई है, तो इन दोनों से जो रेट ऑफ हीट ट्रांसफर होगा वो सेम होना चाहिए, क्योंकि जो स्लैब ए से हीट जाएगा वो बी में, सी में और डी में डिवाइड हो जाएगा, और बाद में वो सारा का सारा जो है वो फिर ई से पास होगा, तो ए और ई में जो रेट ऑफ हीट ट्रांसफर होगा वो सेम होगा।
दोनों का सेम आएगा,
तो heat flow through A and E are same, तो पहला सही हो गया।
same सही है।
सेकंड में पूछा है heat flow through slab E is maximum. अब ये बात नहीं कह सकते हम, क्यों नहीं कह सकते हैं? क्योंकि जब हम ये कह रहे हैं कि ए और ई से बराबर है तो ई से मैक्सिमम तो नहीं कहेंगे, है ना, क्योंकि ए और ई से बराबर है, तो सेकंड ऑप्शन गलत हो जाएगा हमारा।
ये तो गलत हो गया, गलत हो गया।
अब हम थर्ड ऑप्शन देखते हैं, the temperature difference across slab E is smallest. ठीक है, let's say rate of heat transfer के लिए हम एक एक्सप्रेशन लिखते हैं Q dot. Q dot क्या होता है? क्यू डॉट होता है delta T divided by L divided by K A.
T upon L upon K,
तो ये के ए यहां से लिख देते हैं। तो यहां से अगर हम लिखेंगे डेल्टा टी तो ये हो जाएगा Q dot divided by K A into L.
L,
एक छोटी सी बात देखिए, अगर हम यहां पर देखें तो ये जो ई वाला स्लैब है इसकी थर्मल कंडक्टिविटी सिक्स के है, है ना, इसकी थर्मल कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा है, और इसका लेंथ अगर हम देखेंगे ना, इन दोनों में अगर कंपेयर करो, इन दोनों में कंपेयर करो तो इन दोनों की लेंथ बराबर है, लेकिन इसकी थर्मल कंडक्टिविटी ज्यादा है, तो इन दोनों में कंपेयर करेंगे तो इसमें टेम्परेचर का डिफरेंस छोटा होगा।
तो लेंथ बराबर है दोनों। हम्म
ठीक है, बाकी अगर इनसे अगर कंपेयर करें तो इसके कंपैरिजन में इसका लेंथ बहुत छोटा है, है ना, लेंथ बहुत छोटा है, थर्मल कंडक्टिविटी भी ज्यादा ही है। तो ये वाला जो होगा इसके अक्रॉस टेम्परेचर डिफरेंस जो है वो सबसे छोटा ही होना चाहिए। कारण फिर से सुन लीजिए, थर्मल कंडक्टिविटी जो है ये बहुत बड़ी है और ये जो लेंथ है ये सबसे छोटा है।
ये कम है,
ठीक है, इसका मतलब है कि जो टेम्परेचर डिफरेंस होगा, टेम्परेचर डिफरेंस होगा ये सबसे कम होना चाहिए।
कम होगा, ठीक है।
अब देखते हैं आ, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि थर्ड पार्ट सही हो गया।
थर्ड ऑप्शन सही,
फोर्थ में क्या लिखा है, the heat flow through C equal to heat flow through B plus heat flow through D.
D.
ठीक है, तो बी, सी और डी से, मतलब बी से रेट ऑफ हीट फ्लो और डी से रेट ऑफ हीट फ्लो को अगर ऐड करेंगे तो वो सी से रेट ऑफ हीट फ्लो के बराबर होगा। ठीक है, एक छोटी सी बात आप समझिए, तो हम क्या कह सकते हैं कि बी, सी और डी इन तीनों के क्रॉस टेम्परेचर डिफरेंस सेम होना चाहिए, है ना, इन तीनों के क्रॉस, क्योंकि आप इन तीनों को पैरेलल में कनेक्ट मान सकते हैं, है ना।
टेम्परेचर डिफरेंस सेम होगा, हाँ
तो इसके क्रॉस अगर टेम्परेचर डिफरेंस सेम होगा तो नई स्लाइड में जो है इसे हम सॉल्व करके देखेंगे तो बी, सी और डी के क्रॉस अगर टेम्परेचर डिफरेंस अगर सेम होगा तो मैं क्या कह सकता हूं कि Q dot B से, सॉरी Q dot B से plus Q dot D से ये जो वैल्यू है ये क्यू डॉट सी के बराबर हो जाएगी, और क्यू डॉट का फॉर्मूला होता है K delta T by L.
Q dot ये हो क्यू डॉट सी के बराबर होना L
तो सबसे पहले हम लोग बी के लिए लिखते हैं, तो बी के लिए लिखेंगे तो ये हो जाएगा three K into area into delta T divided by ये जो लेंथ होगा ये फोर एल के बराबर होगा, प्लस डी के लिए क्या लिखेंगे, डी के लिए लिखेंगे five K into A into delta T divided by four L.
divided four L into A T four L.
इसी तरह से अगर क्यू डॉट अगर हम सी के लिए लिखेंगे तो ये हो जाएगा फोर के इंटू, अब इसके कंपैरिजन में इसका एरिया डबल है, इसका एरिया डबल है तो इससे हम टू ए मान सकते हैं, है ना।
ये डबल है, ये जो ब्लॉक बना रखे हैं ये ये
तो ये हो जाएगा two A into delta T तो सेम है, डिवाइडेड बाय लेंथ कितना हो जाएगा, लेंथ हो जाएगा फोर एल।
फोर एल
अब इसको let's say K A delta T by L, ये तो सभी में से सभी में से कैंसिल हो गया।
कैंसिल हो गया,
यहां से क्या बचा, यहां से बचा एट बाय फोर, तो एट बाय फोर टू बच गया और यहां से एट बाय फोर टू बच गया। तो बेसिकली जो है क्यू बी और क्यू डी जो है वो क्यू सी के बराबर आ गया, तो चौथा आंसर भी सही हो गया।
तो मतलब अपना तो अपना चौथा आंसर भी सही है, सही हो गया, ठीक है।
ठीक है, तो हमारा आंसर जो हो गया इसमें वन, थ्री और फोर हमारा आंसर हो गया।
इसमें फोर हो गया, ठीक है।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ।
हाँ सर, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन। तो क्वेश्चन नंबर एटीन बोला one mole of monoatomic ideal gas through a thermodynamic cycle process as shown in the volume versus temperature diagram, the correct statement. तो हमें इसमें करेक्ट स्टेटमेंट चेक करने हैं। तो ये पहला बोल रहा है कि the ratio of heat transfer during the one to two and three to four. तो देखो अपने लोग वन से टू ये हो गया और थ्री टू फोर ये हो गया। तो सिंपल सा ये क्या है हमारे पास, इसमें वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो यहाँ पे जो हीट ट्रांसफर आएगा उसको मैं क्या लिख लेता हूँ, N C V delta T, ठीक है।
जी।
अब इस वाले की बात कर लेते हैं, ये बी और टी में ग्राफ जो है ये क्या स्ट्रेट लाइन है, तो स्ट्रेट लाइन मतलब यहाँ पे क्या होगा, प्रेशर कांस्टेंट होगा।
हम्म हम्म
तो अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो यहाँ पे जो क्यू लिखा जाएगा डेल्टा क्यू, वो कितना लिखा जाएगा, N C P delta T लिखा जाएगा, ठीक है।
बिल्कुल
अब अपन लोग इसका रेशियो चेक कर लेते हैं। ये बोला था ratio of heat transfer from Q से क्यू वन, ये हम इसको लिखते हैं जो वन से टू है, ये वन टू है और ये थ्री टू फोर है। तो टेम्परेचर तो हमें नहीं रखा है, इसको नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग बात करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड की अगर बात करें, इसका पहले टेम्परेचर यहीं लिख लेते हैं। जो डेल्टा टी आएगा हमारे पास, एनसीपी को तो ऐसे रहने देते हैं, डेल्टा टी आएगा हमारे पास टी not से टी, तो ये कितना आएगा यहाँ पे टी not आ गया। इसकी बात करते हैं तो यहाँ पे भी टेम्परेचर कितना है, एनसीबी, ये भी टी not आ गया। तो सिंपल से हमारे पास जो एन है वो तो सेम ही रहेगा और टी भी सेम आ रहा है, तो C C B upon C P की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है।
जी।
तो और मोनोटॉमिक गैस है, तो मोनोटॉमिक के लिए सीपी अपॉन सीबी जो हम लोग लिखेंगे तो वन बाई टू तो आता नहीं है, तो पहला तो अपना गलत हो गया, ठीक है।
हम्म
Ratio of heat transfer during the process one to two, अगर मैं लिखना चाहूं तो जो वन से टू हो रहा है, क्यू वन टू और क्यू थ्री फोर, मतलब इससे जो एन से एन कैंसिल हो जाएगा, टी not से टी not cancel हो जाएगा, तो ये बचेगा C P upon C V। और इसको अगर अपन लिखेंगे कितना आता है, फाइव बाई थ्री आता है, कितना आता है, फाइव बाई थ्री आता है। तो ये अपना सेकंड आंसर अपना सही हो गया।
जी।
अब अपन लोग आगे बात करते हैं, ये बोला था work done in the thermodynamic process one से to Three four, मतलब अब इसका टोटल का वर्क डन लिखना है।
One two three four.
तो अपना ये तो इसने लिख लिया, वर्क डन की बात कर लेते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक का वर्क लिख लेंगे, यहाँ से यहाँ तक का वर्क, यहाँ से यहाँ तक का और यहाँ से यहाँ तक का वर्क। तो एक बार इसको रब कर लेते हैं अपने लोग। इसको अगर वर्क की बात करें तो ये तो आइसोकोरिक प्रोसेस है, तो इसका जो डेल्टा डब्ल्यू होगा डब्ल्यू फोर वन, ये तो कितना हो जाएगा जीरो, ये भी हमारे पास कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। ये हमारे पास क्या है, आइसो बारिक प्रोसेस है, तो आइसोबारिक के लिए अगर दोनों जो वर्क लिखा जाएगा, इसको मैं डेल्टा डब्ल्यू मान लिया ना, इसको डब्ल्यू वन लिख लेते हैं और इसको मैं लिख लेता हूँ डेल्टा टू, डब्ल्यू टू लिख लेता हूँ। तो आइसोबारिक के लिए हम लोग लिखते हैं पी इंटू डेल्टा we लिखा जाएगा या N R delta T लिखा जाएगा।
Delta T.
तो डेल्टा टी तो हम लोगों ने अभी टी not लिखा ही था, तो एन आ गया, आर आ गया, ये कितना आ गया, टी not आ गया।
हाँ।
ठीक है, अब अपने लोग आगे बात करते हैं, ये क्या बोल रहा है, डब्ल्यू टू की बात करें,
हम्म हम्म
एन आर टी not से टी। अब यहां की अगर बात करें तो ये जो यहाँ पे डेल्टा टी आएगा वो कितना आएगा, टी not से कितना आ रहा है, टी not by two तक।
टी not by two तक।
तो डब्ल्यू टू जो आएगा, अब यहाँ पे देखो यहाँ तो ये एक्सपेंड हो रही है और यहाँ पे क्या आ रहा है, ये कंप्रेस हो रही है।
हम्म
तो यहाँ पे हम लोग अगर लिखें तो ये आएगा हमारे पास एन आर डेल्टा टी, अगर मैं लिखूं सिंपल सा तो टी बाई टू माइनस का टी not, ये माइनस के साथ हमारे पास आएगा N R T naught by two. अब इसका रेशियो पूछा है तो वर्क में हम लोग इसको मैग्नीट्यूड ले लेंगे तो हमारे पास जो आएगा
हम्म N R T not by hmm hmm
ये N R by two है और ये कितना है N R by T, T naught है, तो इसका आंसर अपना कितना आ जाएगा, ये थर्ड आंसर भी सही है।
सही हो जाएगा। हाँ
ठीक है, तो इसमें मैग्नीट्यूड पूछा है तो मैग्नीट्यूड की बात करें हम लोग।
हाँ
अब आगे क्या बोला है, the above thermodynamic exhibit exhibit only the isochoric and adiabatic. तो हमें सिंपल समझ में आ रहा है ये क्या है आइसो, इसको एक बार आप करते हैं सर, ये तो सिंपल हमें समझ में आ गया ये क्या है आइसोकोरिक है
जी। और ये दूसरा आइसोबारिक है,
और ये क्या है हमारे पास आइसोबारिक है। तो मतलब अपना चौथा आंसर गलत हो गया, तो ये गलत हो गया, तो ये सही है, ये सही है और ये गलत है।
गलत हो गया जी।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन।
नाइनटीन। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं। One mole of an monoatomic gas is taken through the cycle A B C D A as shown in P V diagram. The column two gives the characteristics involved in the cycle. Match them with each of the process given in column one. ठीक है, तो हमारे पास चार प्रोसेस दे रखे हैं, A B, B C, C D और डी ए, और इसके बारे में कुछ क्वांटिटीज दे रखी है, है ना।
डी है,
तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोसेस ए बी की। अगर मैं प्रोसेस ए से बी की बात करूं तो ए बी जो है वो आइसोबैरिक प्रोसेस है और वॉल्यूम कम हो रहा है। आइसोबैरिक प्रोसेस है, वॉल्यूम कम हो रहा है, इसका मतलब है कि टेम्परेचर भी कम ही हो रहा होगा। ठीक है, तो अगर ऑप्शंस देखें हम तो इंटरनल एनर्जी डिक्रीजेस है ना, तो फर्स्ट आंसर इसका सही हो जाना चाहिए।
हाँ तो सही है,
ठीक है, इंटरनल एनर्जी इंक्रीजेस गलत हो जाएगा, हीट is lost.
दूसरा गलत हो गया, ये भी सही है,
जब आइसोबैरिक प्रोसेस में इंटरनल एनर्जी डिक्रीज होगी तो डेल्टा क्यू नेगेटिव होगा, तो थर्ड आंसर भी इसका सही हो जाएगा।
सही है,
हीट is gain गलत हो जाएगा, work is done on the gas, है ना, वॉल्यूम कम हो रहा है, वॉल्यूम कम हो रहा है तो work is done on the gas, तो ये भी सही हो जाएगा।
ये सही है, गैस तो ये सही है,
तो आंसर इसका हो जाएगा वन, थ्री एंड फाइव। अब बात करते हैं बीसी प्रोसेस की बात करते हैं। अगर मैं बी से सी प्रोसेस की बात करूं, है ना, तो ये एक आइसोकोरिक प्रोसेस है और इसमें प्रेशर कम हो रहा है, प्रेशर कम हो रहा है, वॉल्यूम कांस्टेंट है, प्रेशर कम हो रहा है तो टेम्परेचर भी कम ही हो रहा होगा। तो यहां पर अगर देखें तो इंटरनल एनर्जी डिक्रीजेस जो फर्स्ट है ये सही हो जाएगा।
ये सही है,
ठीक है, हीट is lost ये भी ये भी सही हो जाएगा, है ना, और हीट is gain गलत हो गया, work is done on the gas गलत हो गया क्योंकि वॉल्यूम तो कांस्टेंट है तो वर्क डन जीरो हो जाएगा।
गेन के सही है, तो वन और थ्री हो गया इसका, गलत हो गया, वॉल्यूम कांस्टेंट
अब बात करते हैं प्रोसेस सी से डी की बात करते हैं। सी से डी अगेन जो है ये एक आइसोबारिक प्रोसेस है, आइसोबारिक प्रोसेस है, लेकिन इस बार जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब टेम्परेचर भी इंक्रीज हो रहा होगा।
वो इंक्रीज हो रहा है,
ठीक है, तो इस बार हम कह सकते हैं कि इंटरनल एनर्जी इंक्रीज हो रहा होगा, सेकेंड आंसर इस बार सही होगा। हीट लॉस नहीं होगा, इस बार हीट गेन होगा, हीट गेन होगा तो फोर्थ आंसर सही हो जाएगा।
गेन हो जाएगा,
Work is done on the gas नहीं, इस बार एक्सपेंशन हो रहा है तो work is done by the gas, तो फिफ्थ आंसर इसका नहीं होगा।
गलत हो, प्रोसेस डी रह गया था
प्रोसेस डी ए रह गया। डी ए की बात करते हैं। अगर मैं डी ए देखूं, है ना, तो डी ए जो है it could be an isothermal process, है ना, it could be an isothermal process हो सकता है।
ये, hmm
लेकिन यहां से यहां तक अगर हम जाएं, यहां से यहां तक जाएं तो जो वॉल्यूम है, है ना, जो वॉल्यूम है वो डिक्रीज हो रहा है, है ना, नाइन we से नाइन we से वॉल्यूम थ्री we three V आ रहा है, तो वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है।
नाइन बी से आ रहा है हमारे पास थ्री आ रहा है,
तो यहां पर हम कह सकते हैं कि जो इंटरनल एनर्जी है, अगर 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 यहां पर देखें delta Q is equal to delta U plus delta W, अगर ये आइसोथर्मल प्रोसेस है तो डेल्टा यू तो जीरो हो जाएगा, है ना, डेल्टा यू जीरो हो जाएगा, तो इंटरनल एनर्जी जो है वो इंक्रीज या डिक्रीज होने की कोई बात नहीं है।
थर्मल है, डेल्टा जीरो जीरो हो गया,
वॉल्यूम कम हो रहा है, वॉल्यूम कम हो रहा है, इसका मतलब वर्क डन नेगेटिव है, और वर्क डन नेगेटिव है तो डेल्टा क्यू भी नेगेटिव होगा। तो यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि हीट लॉस होगा और हम लोग कह सकते हैं कि work is done on the gas होगा। तो आंसर जो होगा इसका थर्ड हो जाएगा और फिफ्थ हो जाएगा।
थ्री और फाइव,
ठीक है,
ठीक है जी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बोला है calculate the heat absorbed by the system in Through the cyclic process as shown in figure. तो अपन लोग पहले ये जो साइक्लिक प्रोसेस है तो अपन लोगों को हीट ऑब्जर्व लिखना है, तो delta Q equal to delta U plus delta W. तो जो डेल्टा साइक्लिक प्रोसेस में डेल्टा यू तो कितना हो जाएगा, ये तो जीरो हो गया, और डब्ल्यू की बात करें तो हमें वर्क डन लिखना है।
जीरो हो जाएगा
वर्क डन कितना होगा, ये जो वर्क डन होगा ये होगा एरिया के बराबर, जो इसका एरिया होगा। अब देखो इसमें ये हमारे पास इधर वॉल्यूम दिया हुआ है सी सी में, और ये स्केल दिया हुआ है जो पी है किसमें दिया हुआ है, किलो पास्कल में।
किलो पास्कल में,
तो आप लोग इसको सर्कल नहीं मान के इसको इलिप्स के जैसे फार्मूला लगाएंगे। इलिप्स का जो एरिया होगा वो कितना होता है, pi into A into B होता है, ठीक है। ये क्या होता है हमारे पास जो मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस होती है उसकी लेंथ होती है। तो इसको अगर मैं लिखूं पाई, पाई को लिख देता हूं मैं थ्री पॉइंट वन फोर, इसको मैं मान लेता हूं ए, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास, ये टू हंड्रेड है, टू हंड्रेड का तो hundred into
ये जाएगा हंड्रेड किलो पास्कल आ जाएगा, into ten की पावर माइनस टेन की power three,
ten power three आ जाएगा। बी की बात कर लेते तो ये कितना आएगा, ये भी हंड्रेड आएगा,
hundred cubic centimetre आ जाएगा,
hundred into ten to power minus six आएगा, माइनस सिक्स आएगा तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये कितना आएगा तीन, ये और एक ये, ये तो कैंसिल हो गया, तो कितना आ गया ये three point thirty one point four, यही आ जाएगा आंसर डेल्टा क्यू का, ठीक है सर।
minus माइनस सिक्स आ जाएगा जी। चलिए तो आज के लिए इतना ही है ना। अगले GuruNEETi में जो है हम लोग अगले टॉपिक से के साथ आपके साथ मिलेंगे। Thank you.